हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारी यट्यूब चैनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि रियलमी के फोन में फ्री फायर या फ्री फायर मैक्स गेम का OVV फायल कैसे सेट करें तो गाइस यहां पर अगर आपको कोई प्रॉलम आती है तो उसका सलूसन भी बताने वाले हैं तो वीडियो को लाश तक देखते रहे हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो गाइस करना क्या है सबसे पहले आपको देखिए प्ले स्टोर में जाना है और सर्च बार में क्लिक करके आपको टाइप करना है जेड अचीवर और इसे सर्च करना है देखिए इस प्रकार का लोगो है आप इसे इंस्टॉल कर लेना मातर 4 MB का है और गाइस अगर इसमें पहले प्रॉलम आती थी तो उसका सलूसन भी हो चुका है क्योंकि इसका न्यू अपडेट आया हुआ है तो आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है फिर आपको इसे ओपन करना है पर्मिसन को गाइस सबसे पहले आपको इलाओ कर देना है तो हम guys इस पर क्लिक करते हैं APK पर और install पर क्लिक करते हैं अगर आपने install कर रखा है तो कोई बात नहीं आप चाहें तो फिर से install कर सकते हैं यहां से या उससे delete करके फिर से install कर लेना फिर done करना है अब आपको बैक आना है mobile के home screen पर और गाइस अब आपको एक बार free fire game को चालू करना है इस परकार open होगा लेकिन game पूरा चालू नहीं होगा क्योंकि OVV file अभी हमें set करना है देखे इस परकार open होगा अब आपको बैक आना है बैक आने के बाद गाईस अब आपको फिर से जेड़ अचीवर एप को ओपन करना है फिर आपको सबसे पहले Android वाले फोल्डर में जाना है फिर यहाँ पर OVV में जाना है यहाँ पर भी Permission Allow कर देना है देखे Permission Allow में ने कर रखा है अब यहाँ पर Free Fire का फोल्डर आपको मिल जाएगा अब आपको बैक आना है यहाँ बैक आएगे फिर से आपको वहाँ पर जाना है जहाँ पर आप Free Fire का OVV फाईल रखे हैं तो यहाँ पर है इसे आपको Compy करना है तो Compy करने का दो तरीका है आप इसके file name के सामने orange color पे click करेंगे देखे यहाँ पर मैंने click किया select हो गया अब उपर यहाँ पर click करना है फिर आपको यहाँ से copy or cut पर click कर लेना है यहाँ से copy or cut कर सकते हैं दूसरा थरीका AI आप इसके name पर tap किये रहेंगे click करके hold किये रहेंगे कुछ second tap तो यहाँ पर भी copy या cut option मिल जाएगा यहाँ से copy कर लेना तो मैं copy पर click करता हूँ फिर आपको सबसे उपर यहाँ पर click करना है फिर device memory पर click करना है फिर android वाले folder पर फिर obb वाले folder पर फिर देखे यहाँ free fire या free fire max जो भी रहाएगा उसके folder पर click करना है फिर आपको नीचे paste कर देना है हरे color पर click करके और देखिए अब हमने इतना कल लिया हो चुका है अब आते हैं दीरे दीरे बैक और game को open करते हैं game चालू हो जाएगा बिना किसी problem के तो guys यार एक like तो बनता है वीडियो को like जरूर से कर देना देखिए game open हो चुका है एक 2MB का छोटा सब्डेट है अब इसे खेल सकती है तो guys आज की डूम बस इतना ही वीडियो को like और चैनल को subscribe कर लेना एक प्यारा सा comment भी कर देना थैंक्यू